पिछले हफ़ते आपने देखी प्रतिभागियों के बीच कला की जंग सब को पचार कर टीन पहुंचे गुरुवार के गाला राउंड में पर गुरुवार को अपनी श्रेश्था का पर्चम लहरा कर दिनली के राजु प्रिंट्स एंड ग्रूप ने फाइनल में अपनी जगह बनाए देखते हैं इस हफ़ते कौन लहराएगा अपनी कला की विजय पता का परेडी प्रिंस फार्मसेटिकल्स कुरकुरे एंड मौटीन नेजर गार्ड तो चलिए मेले की शुरुवात करते हैं और बुलाते हैं अपने पहले कंटेस्टिन को अक्सर मा ही अपने बच्चे की उंगली थाम कर उसे चलना सिखाती है हसना बोलना सिखाती है लेकिन आज यहां कुछ अलग होने वाला है एक अदबुद मा बेटी की जोड़ी आ रही है तो भईया जूरता तालो के साथ स्वागत करते हैं रश्मी और राश्री की जोड़ी और इसको बच्पन से ही डांस क्लास जोइन करा दी है अजकल के बच्चे ही आज है कि ममा को साथ में ले जाना ही पसंद ही करते हैं लेकिन इसको लगा कि नहीं मैं अबनी ममा को सिखा सकती हूँ तो I love my daughter very much है हम ही बनेंगे मेले का बिक स्टार और बन के रहेंगे झाल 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 दोनों बहनों के लिए जोरदार तालिया I am the mother of Ratshwee क्या बात करी है आप मम्मी हैंकी सच्ची सच्ची तो मम्मी जी आप कबसे इने सिखा रही हैं सब साड़े तीन साल की थी राश्री तब से सीख रही है डान्स तब से राश्री दान्स सीख रही है लेकर आप कबसे सिखा रही है मैंने कभी डान्स में सीखा ये डांस की परफॉर्मेंस दो राज्शी ने चिखाई है मुझे ये डांस भी आपको राज्शी ने किया है राज्शी ने चिखाई है जी तो आप इनकी मम्मी और ये आपकी गुरू है क्या बाद है अदभुत जोडी, नयाब जोडी मा बेटी के लिए जोड़दार तालियां हो जाए जबरदस्ट मैं दर्शकों से कहना चाहूँगी कि इस तरह का कारेकरम देखकर के मन में एक ही बात जगती है वो ये कि आजकल तो माईं भी बेटियों की सहीलिया है लेकिन इस तरह कि जब कारेकरम साथ में लेकर के आती है ये मुझे लगता है नए बदलते जमाने की पूरी सोच को दर्शाती है ये इस तरह की प्रस्तुती जहां पर मा बिल्कुल सकुचाती नहीं कहने में कि बेटी मेरी गुरू है क्या बात है सलाम है आपको आपको देखकर लगता ही नहीं कि आप इतनी बड़ी बच्ची की मा है और लेकिन आप दोनों ही इतनी बुद्धिमती हैं प्रतिभाशाली हैं और खुबसूरत हैं इसलिए आप डिजर्व करती हैं बोरो प्लस का ये गिफ्ट हैंपर मैं लेके आ रहे हूँ जोड़दार तानिया मालनी जे के लिए प्रतिभाशाली बोरो प्लस एक फाइदे अनेक क्या बात है आप इस मंच पर टैलेंट का गिरना मना हैं जैसे क्लिनिक प्लस से बालों का गिरना मना है बेटी मा की साया या मा बेटी की छाया जितनी तारीव करें कम हैं क्या खूब रंग जाया क्या खूब रंग जमाया दोस्तों रेट वहां होता है जहां समंदर का निशा होता है लेकिन जो हमारा अगला परफॉर्मर आने जा रहा है वो जहां होता है वहां रेट का खूबसूरत सा जहां होता है जोड़ दातालों के साथ स्वागत कीजिए भोजराज का लिए लीश देक da र怖 already जोड़ सें मलेऊ से बिवक शुड़कोर भीशा 알का रभभ दोड़कोर झाल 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 तो ये बिल्कुल रन्वीर कपूर थे रॉक स्टार के लेकिन कमाल है आप मैं कह सकते हूं इतने कम समय में इतनी सफाई के साथ और आपके उंगलियां खेलती हैं कहीं भी आपने इंप्रोवाइज भी नहीं किया आखरी तक भी आपको वक्त मिलता तो मुझे लगता ने जाने इसमस कितने चेहरे निकल के आते कहां से हैं आप मैं मैं रायपूर 36 गड़ से हूं आपके पूरे शहर को आपना जोना चाहिए मुझे लगता है मेले का बिक स्टार आने के बाद पूरे हिंदुस्तान को आपना जोगा तो चीक निकला आती है खून निकलना शुरू हो जात है तो जरा सोचिए कोई अगर नंगे पाउं काटों और शीशों के टुकडों पर चलना शुरू कर दे तो क्या होगा तो जोड़ आता लोगे साथ स्वागत कीजिए आपके होश उड़ा देने के लिए जो आ रहे हैं भुपाल के विजेंद्र भवई डांस में माहिर भुपाल के विजेंद्र लेकर आ रहे हैं अपनी कला का एक अद्भुत नमूना देखते हैं क्या ही हमारे जजजस को प्रभावित कर पाएंगे झाल अपनी किया है विजेंद्र लिए जो आपके विजेंद्र लेकर आपके विजेंद्र झाल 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 जोर्दार तालियों होदाएं जबन असाइक के लिए हिम्मत दिखाने के वो नए नए रास्ते ढूंड लेते हैं मुश्किलों में बहारे ढूंड लेते हैं बिचालो रहा में चाहे जितने भी कांटे जैसे आपके बिच गए थे ऐसा जज़वा है इनका कि कांटों को भी मोम बना देते हैं माली जी भवई राडिस्थान का गुजरात का बड़ा पारंपरिक फोक डांस है और जिसमें की मुखिता औरते करती हैं आदमी बजाते हैं साथ में गाते भी हैं और एक की उपर एक घड़े भी रखके और तरह तरह के करतब करतें सही हैं मुझे अच्छा ये लगा कि जो गाना था पारंपरिक फोक उसमें भी चकरी की ही बात थी और आप चकरी से ले के आक्ट कर रहे थे और अकेले करना जब जो जिसकी आदत सामुहिक प्रस्तोती देने की हो वो बड़ा मुश्किल होता है यहां पे करना लेकिन हम लोग एंट टेसंस को मंच पे अमंत्रित करते हैं अब वैसले की घड़ी के लिए यहां काफी टेंस नज़र आ रहे हैं लेकिन आज मैं आपको बता देना चाहता हूँ एक बहुत ही बड़ी ख़बर जो इस हॉलिक्स प्रिजेंज मिले का बिग स्टार सीजन टू में टॉप पॉजिशन पे आएगा विनर बनेगा उसे मिलेगा पूरा एक लाग का इनाम एक लाग रुपे दिए जाएंगे विजेता को और अब मार्क्स का सिलसला शुरू करते हैं और आपको बताता हूँ कि तीन कलाकार युद्ध के मैदान में कृष्ण जी ने चक्र चलाया था एक ने यहां चक्र चलाया उसरे ने रंगोली फिलाना चाही रंग भनना चाहा अब सब की जिंदगी में और तीसरी मा बेटी की अद्बुच जोड़ी जहां बेटी की मा की बेटी मा की गुरू है अब नमबर बाने का अनुखा तरीका के अनुसार जो सबसे पहले मन छोड़के जा रहे हैं उन्होंने अपने लिए आठ मार्ग सरजित किये मैं उनका नाम लेना चाहूंगा रश्मी और राच्छी शब्द नहीं होते यार जब ऐसा एक मौका आता है बहुत बहुत धनेवाद बहुत बहुत शुक्री आप सबका जूरदार तालिया हो जाए यार जी माली जी कुछ नहीं जाते हैं रश्मी जी मैं आपको यह बताना चाहूंगी किसी एक को ले जाना है और चुकि मेले का बिक स्टार ढून रहे हैं तो जो हम पहले देख चुको उसमें नई चीज हो उसी के लिए हमने निर्णय लिया हैं लेकिन आप इस चालेंट को मत छोड़िएगा साथ बैठ कर ऐसी प्रस्तोती देते रहेगा जोर्दा दालिया हो जाएं इन दोनों के लिए थैंक यू सू मच यहां इस मंच पर कुछ भी हो सकता है क्योंकि आपको नहीं पता कि वो जो कुरसी वहां दो लगाई हैं उन पर कितना भारी प्रेशर रहता है जिम्यदारी होती है हमारे जजजस के कंदू पर उनको सई निर्ने लेना होता है अब मैं आपको बताता हूँ कि विचेंद्र को यहां पर मिले है नौ मार्क्स जब तक भोज राज का फैसला नहीं आ जाता तब तक खुशी नहीं मना सकते अब मैं आपको बताता हूँ विचेंद्र को मिले है नौ नौ से अगर एक कम आपको मिलता है तो आप जाएंगे और एक जादा मिलता है तो आप रुखेंगे भोजराथ जिन्होंने रंगोली से कई चित्र बनाए उनको मिलते हैं दसमाक्स जैसे ही मैंने बोला कि भोजराथ को मिलते हैं और आपकी आखे बंद हो गए थी क्या जहन में आया उस वक्त जो सपने लेकर मैं यहां आया हूँ बस वही मेरे जहन में आ रहे थे कि मैं जो टेलेंट रंगोली जो की हमारे भारती संस्कृति में एक अहम स्थान रगता है घर के आंगन में बनती है और इसे मैं एक विस मंच पर लेकर आ रहा हूं तो बहुत डर लग रहा था अभी भी बोल नहीं पा रहे हैं अभी डर रहे हैं लेकिन निडर हो जाईए क्योंकि आपने आज अपनी जीत दर्ज कर दी है विजेंदर अच्छा चक्कर चलाया था यार बहुत अच्छा किया था कहीं एक परसंट क्योंकि आपको नौ मेले हैं इनको दस मिले हैं तो एक परसंट कही ना कहीं वो रहे गया मामला बिजेंदर बहुत ही मायूस है यहां पर लेकिन जेंदर मायूस ना हो विश्यू अल्ड़ बेस्ट थालिया हो जाएं बिजेंदर के लिए अपने इतना अच्छा परफॉंकिया इसलिए इसलिए अवरेडी प्राइ से इजाज़त लेंगे आप कीजे हमारा अंदजार हम मिलते हैं आपसे अगले हफते मेरे यार तब तक किलिए हॉलिक पुजेंद मेले का बिग स्टार सीजन टू देखते रहिए